बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
नमस्कार दोस्तों, हमारे हिंदुस्तान में जब किसी के यहाँ मुंडन होता है, छेदन होता है, शादी होती है, तो लोग देखो पाँच छः महीने पहले से तैयारी करना शुरू कर देते हैं। हम्म? हलवाई बुक कर दिया टाइम से, और ये क्या कहते हैं टेंट वाला बुक कर दिया टाइम से, ये बैंड बाजा तुरतुरिया सब टाइम से बुक कर दिया, दर्जी को टाइम से कपड़े दिया है ताकि टाइम से कपड़े मिल जाएं, जेवर जट्टा गहने वो टाइम से लोग बुक कर देते हैं, है ना। तो पूरी तैयारी, कार्ड टाइम से छप जाते हैं, एक डेढ़ महीने पहले से लोग कार्ड बांटना शुरू कर देते हैं। फिर घर में साफ सफाई, लिपाई पुताई सब चालू हो जाती है। तो बाहर से भी अगर कोई गुजर रहा होता है तो उसको भी मालूम पड़ता है कि वाकई में यहाँ कुछ शादी ब्याह कुछ तो होने वाला है, तैयारी देख करके। हम्म ये शादी ब्याह मुंडन और छेदन की तैयारी है। और हिंदुस्तान में देखिए आप, कोरोना की दूसरी लहर आने के पहले क्या तैयारी थी। हुँ? कौन सा टेंट हाउस बुक किया, कौन सा हलवाई बुक किया, है? कौन सा दर्जी बुक किया, कौन सा हॉल बुक किया, क्या तैयारी थी। तैयारी क्या थी असल में वो मैं आपको बता रहा हूं। जिस वक्त हिंदुस्तान को कोरोना से निपटने की दूसरी लहर की तैयारी करनी थी, उस वक्त हम पूरे हिंदुस्तान में घूम घूम करके राम मंदिर बनने के लिए चंदा इकट्ठा कर रहे थे। जिस वक्त हिंदुस्तान में दूसरी लहर से निपटने के लिए हमें तैयारी करनी थी, हमें भिड़ना था, उस वक्त हम वो पता नहीं कौन सी है ग्रेटा थनबर्ग और रियाना से भिड़े पड़े हुए थे। जिस वक्त हमको कोरोना की दूसरी लहर से निपटना था, उसी वक्त हैदराबाद के छुटभैये नगर निगम के चुनाव में हम अपने आप को झोंके पड़े हुए थे। जिस वक्त हमको कोरोना की दूसरी लहर से निपटने की तैयारी करनी थी, उस वक्त हम लोगों ने डिक्लेयर कर दिया कि हम कोरोना से जीत गए, जश्न मनाने लगे, हमने इतने देशों को मदद कर दी, वाह वाही लूटने लगे, वाह भाई वाह, ये थी तैयारी हमारी है? उस वक्त एक जो कलाकार था सुशांत सिंह राजपूत, उसकी मौत का इंसाफ पूरा हिंदुस्तान मांगने में लगा हुआ था। सारे न्यूज चैनल, सारे मीडिया, सारे लोग सब लगे हुए थे। उसके बाद फिर जब तैयारी करने का मौका आया, तब तक तो यह हो गया कि हमने वैक्सीन बना ली, वैक्सीन बना ली, वैक्सीन वैक्सीन वैक्सीन। मतलब जितनी वैक्सीन बनी नहीं, हिंदुस्तान को मिली नहीं, उससे ज्यादा तो हम लोगों ने अपनी वाहवाही कर डाली थी। ये थी हमारी कोरोना से लड़ने की तैयारी।
हालांकि केंद्र सरकार ने कह दिया था समय पे कि जो दूसरी लहर आने वाली है इसकी जानकारी हमने प्रदेशों को टाइम से दे दी। अब प्रदेश सरकार की भी तैयारियां देखिए आप, एक एक प्रदेश की तैयारी आप देखें। गुजरात सरकार जिस वक्त कोरोना की दूसरी लहर की तैयारी करनी थी, उसी वक्त गुजरात सरकार दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम करोड़ों अरबों रुपए का बना रही थी, नरेंद्र modi स्टेडियम। बिहार में देखिए, जिस वक्त कोरोना की दूसरी लहर की तैयारी करनी थी, वो चुनाव की तैयारियां करने में जुटे हुए थे। दिल्ली वालों को देखो, जिस वक्त कोरोना की दूसरी लहर की तैयारी करनी थी, उस वक्त वो एलजी एलजी चिल्ला रहे थे। पंजाब को देखो, जिस वक्त कोरोना की दूसरी लहर की तैयारी करनी थी, उस वक्त किसान आंदोलन की तैयारी कर रहे थे। उत्तराखंड को देखो, जिस वक्त कोरोना की दूसरी लहर की तैयारी करनी थी, वो लोग कुंभ मेले की तैयारी कर रहे थे। maharashtra को देखो, जिस वक्त कोरोना की दूसरी लहर की हमें तैयारी करनी थी, ये लोग कंगना रणावत का बंगला और घर गिराने में लगे हुए थे। और तो और uttar pradesh, वहां के मुख्यमंत्री को देखिए, जिस वक्त ऑक्सीजन प्लांट कहां पे लगाया जाए उसके लिए जगह ढूंढनी थी, uttar pradesh के मुख्यमंत्री उस वक्त फिल्म सिटी बनाने के लिए प्लॉट ढूंढ रहे थे। ये थी हमारी कोरोना की दूसरी लहर से लड़ने की तैयारी। और हमारे yogi जी तो कमाल है भाई, जिस वक्त उनको डॉक्टरों के साथ में बैठ करके मीटिंग करनी थी, वो फिल्म इंडस्ट्री बनाने के लिए अक्षय कुमार और अजय देवगन के साथ मीटिंग कर रहे थे। जिस वक्त उनको प्रदेश के युवाओं को चेताना था, वो बंगाल में जाके भाषण दे रहे थे, कह रहे थे हम यहां पर एंटी रोमियो लगाएंगे। जिस वक्त उनको ऑक्सीजन और बेड और जरूरी चीजों की सप्लाई करनी थी, जब लाखों लोग मर रहे थे, उस वक्त वो शमशान में बाउंड्री वॉल बनवा रहे थे ताकि बाहर की नजर अंदर न जाए। फिर भी लोग माने नहीं। जब लोग मरने लगे, नदियों में बहने लगे, तो भी उन्होंने क्या किया, जो लोग वीडियो पोस्ट कर रहे हैं उनके ऊपर FIR करना शुरू कर दिया। ये थी कोरोना से लड़ने की तैयारी। और अब जब गांव-गांव में फैल गया, जहां पर ना तो कोई टेस्ट हो रहे हैं, पता नहीं लोग कैसे मर रहे हैं, किसी को पता नहीं है, लोग गांवों में, बालू में, इधर उधर दबा करके, है, लोगों को फेंक करके, बहा करके भाग रहे हैं, तब उस वक्त चैलेंज किया जा रहा है कि अब हम कोरोना पे विजय पा रहे हैं, कोरोना के नंबर धीमे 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 कम हो रहे हैं। जिस वक्त हाईकोर्ट ने कहा था कि प्रदेश में लॉकडाउन लगाने की जरूरत है, उस वक्त प्रदेश के मुख्यमंत्री वहां के पंचायत चुनाव में बिजी थे। ये थी हमारे uttar pradesh की कोरोना से दूसरी लहर से जीतने के लिए तैयारी। हम्म?
तैयारी आपने देख ली। तो इसके बाद में भी आपने सुना होगा कुछ लोग कहते हैं अरे भैया सब जनता की गलती है, सब जनता की गलती है। आपने सबकी तैयारी देख ली, उसके बाद में घूम फिर करके जनता के ऊपर ही आता, सब जनता की गलती थी। और वाकई में मैं भी मानता हूं कि जनता की गलती थी, ये जनता की ही गलती थी। अगर जनता की गलती ना होती तो ना हमें ये ऐसी सरकारें देखनी पड़ती, ना ऐसे दिन देखने पड़ते। अभी देखो सब अपने अपने बिलों में छिपे बैठे हुए हैं। जैसे ही कोरोना का मामला थोड़ा सा हल्का होगा, थोड़ा माहौल चेंज होगा ना, तुरंत बिलों से निकल के तुरंत क्रेडिट लेना शुरू कर देंगे कि ये देखो हमने इतना प्रयास किया और हमारे प्रयासों, प्रयास से ये कोरोना कम हो गया, कोरोना भागने लगा। क्रेडिट लेने के लिए आ जाएंगे। हम कहीं मतलब ऐसा नहीं भागे नहीं थे, छिपे नहीं थे, हम अंदर ही अंदर बैठ के, अ, कोरोना को गायब करने की, कोरोना से निपटने की तैयारी कर रहे थे। और उनके जितने भी भक्त हैं, जितने भी समर्थक हैं, वो आकर के चिल्लाना शुरू कर देंगे, ये देखो हमारे नेता ने कैसे कोरोना से लाखों लोगों को बचा लिया। ये होने वाला है। लेकिन मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि हम में और आप में से बहुत सारे लोगों ने अपने करीबियों को, अपने परिवार के लोगों को, अपने रिश्तेदारों को खोया है। बहुत सारे लोग चले गए। आपको भी अफसोस है, मुझे भी अफसोस है। तो जितने भी लोग गए हैं वो जूता और चप्पल तो पहनते होंगे ना, बस उनके जूते और चप्पल संभाल के रखिएगा, वो एक दिन जरूर काम आएंगे।
बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान, बहुत हुआ सम्मान।